Hello guys, welcome to English education. Students, आज हम पढ़ने वाले हैं class 10th economics से थर्ड चैप्टर के लॉन्ग क्वेश्चन आंसर। और इससे पहले हमने इस चैप्टर की समरी को रीड कर लिया है, शॉर्ट क्वेश्चन आंसर और वेरी शॉर्ट क्वेश्चन आंसर को भी कंप्लीट कर लिया है। अगर आपने वो सभी वीडियोस नहीं देखी हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप उन सभी वीडियोस को देख सकते हैं। साथ ही आपको क्वेश्चन आंसर की पीडीएफ का लिंक भी मिलने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले हम एक थॉट ले लेते हैं। देखिए, एक विद्यार्थी, एक शिक्षक, एक किताब और एक पेन पूरी दुनिया को बदल सकता है। तो हम में भी ताकत है कि हम और आप पूरी दुनिया को बदल सकते हैं, क्योंकि हमारे साथ भी एक शिक्षक है, एक किताब है, एक पेन है और हम हमेशा एक विद्यार्थी हैं। हम हमेशा सीखने की कोशिश करते हैं और दुनिया को बदलने की हिम्मत रखते हैं। इसी हिम्मत के साथ चलिए स्टार्ट करते हैं, क्वेश्चन आंसर को पढ़ लेते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर हैं सभी। क्वेश्चन नंबर वन है, इजी हो जाएगा अगर आपने चैप्टर को पहले पढ़ लिया है। Why it is necessary for the banks and cooperative society to increase their lending facilities in rural areas, explain. तो देखिए, जो बैंक्स हैं, कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ हैं, वो क्या करते हैं, बैंक और कोऑपरेटिव लोन प्रोवाइड करते हैं। तो उन्हें ज़रूरत है कि वो अपनी फैसिलिटीज़ को रूरल एरियाज़ में इंक्रीज़ करें, उनका बढ़ावा करें, चाहे वो लोन को लेकर हो या फिर किसी बैंक या कोऑपरेटिव को खोलने की बात हो, तो वो अपना, अपनी फैसिलिटी रूरल एरियाज़ में दें। तो क्यों ज़रूरी है ऐसा कि वो रूरल एरियाज़ में अपनी फैसिलिटी को बढ़ाएं? तो चलिए जानते हैं। India is an agricultural country. तो भारत क्या है, एक कृषि प्रधान देश है, सभी जानते हैं, और रूरल एरियाज़ में ही एग्रीकल्चर यानी कि कल्टीवेशन की जाती है। So the people in rural areas deserve a special attention. इसलिए रूरल एरियाज़ में, ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले लोगों को स्पेशल अटेंशन की ज़रूरत है। Hence the bank and cooperative society should help the needy people in rural areas. तो ये जो बैंक हैं, कोऑपरेटिव सोसाइटी हैं, इन्हें मदद करनी चाहिए वो जो लोग ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं। आगे देखिए, mostly the people in rural areas are illiterate and hence they can be easily cheated by money lenders. तो रूरल एरियाज़ में रहने वाले जो लोग होते हैं वो अनपढ़ होते हैं, उन्हें इतनी सारी जानकारी नहीं होती है, इसलिए वो मनी लेंडर्स के द्वारा आसानी से उनके साथ धोखेबाजी कर ली जाती है। Most loans and from informal lenders carry a very high interest rate and do little to increase the income of borrowers. तो देखिए, अधिकतर लोन वो कहाँ से लेते हैं? इनफॉर्मल लेंडर से लेते हैं और वो काफ़ी हाई इंटरेस्ट रेट पर उन्हें पैसा देते हैं और उससे क्या होता है, उनकी जो इनकम होती है ना वो काफ़ी कम पड़ती है। उससे जो है वो सारा पैसा जो है इन, इन मनी लेंडर्स के पास ही चला जाता है। Hence it is necessary that bank and cooperative increase their lending particularly in rural areas. इसलिए ज़रूरत है जो बैंक है और कोऑपरेटिव्स हैं वो अपनी फैसिलिटीज़, अपनी लेंडिंग कहाँ पर बढ़ाएं, वो रूरल एरियाज़ में बढ़ाएं, so that the dependence on informal resource of credit reduce, जिससे कि ये जो निर्भरता है ना इनफॉर्मल सेक्टर पर लोन लेने की, ये कम हो सके, यानी कि जो, जो रूरल एरियाज़ के लोग हैं वो इनफॉर्मल सेक्टर से कम लोन लें। Only the banks and cooperative society can provide loan to the rural household at cheap rate which can easily save them from the clutches of the money lender. Clutches means होता है चंगुल। तो देखिए केवल जो बैंक्स हैं और कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ हैं वो सस्ते रेट पर रूरल, अ, ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले लोगों को, लोगों को चीप रेट पर, अ, सस्ते इंटरेस्ट पर पैसा प्रोवाइड कर सकती है, लोन प्रोवाइड कर सकती है और ये जो मनी लेंडर्स हैं इनके चंगुल से छुड़ा सकती है। Most of the people in urban areas depend upon the rural people of for their food requirement etcetera. तो देखिए जितने भी लोग अर्बन एरियाज़ में रहते हैं वो मोस्टली रूरल एरियाज़ में रहने वाले लोगों पर डिपेंड करते हैं फूड रिक्वायरमेंट के लिए और दूसरी चीज़ों के लिए भी। And their welfare is most important, और वो जो रूरल एरियाज़ में रहने वाले लोग हैं ना, इसलिए उनकी भलाई होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उन पर ध्यान देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। The bank and cooperative society should provide more facilities to the rural household in the matter of advancing loan. तो इस तरह से जो बैंक है और कोऑपरेटिव सोसाइटी है उन्हें चाहिए कि उन्हें ज़्यादा फैसिलिटी प्रोवाइड की जाए, जो रूरल एरियाज़ में लोग रहते हैं, गरीब लोग हैं, उन्हें फैसिलिटी प्रोवाइड की जाए। मैटर रखा गया है कि उन्हें लोन दिया जाए। आगे देखते हैं, compare and contrast the role of formal and informal resource of credit. तो देखिए यहाँ पर हमें तुलना करनी है फॉर्मल सेक्टर से जो हम लोन लेते हैं और इनफॉर्मल सेक्टर से जो लोन लेते हैं उसका क्या रोल है और कैसे वो लिया जाता है। तो देखिए फॉर्मल सेक्टर की बात करते हैं, it consists of bank and cooperatives. तो फॉर्मल सेक्टर के अंडर कौन-कौन आता है, बैंक से लोन लिया जाता है, कोऑपरेटिव से लोन लिया जाता है, which are supervised by the Reserve Bank of India, जो किसके द्वारा सुपरवाइज किया जाता है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा सुपरवाइज किया जाता है। इट कॉन्सिस्ट्स यानी कि फॉर्मल इनफॉर्मल सेक्टर की बात हो रही है, इस में कौन होता है, कौन लोन देता है? यहाँ होते हैं money lenders, traders, employers, land owners etcetera. Relatives भी हो सकते हैं, फ्रेंड्स भी हो सकते हैं। Which are not supervised by any one organisation, जो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा सुपरवाइज नहीं किए जाते, उन पर कोई ध्यान नहीं दिया जाता, वो कितना भी इंटरेस्ट ले सकते हैं, कैसा भी उनके साथ व्यवहार कर सकते हैं। They give loan on low interest rate. अगर फॉर्मल सेक्टर की यहाँ पर बात करें तो वो जो लोन देते हैं वो लो इंटरेस्ट पर देते हैं, यानी काफ़ी ब्याज दर पर वो लोन देते हैं। अब इनफॉर्मल सेक्टर में they usually give loan at high interest rate. High interest rate पर वो ब्याज, वो पैसा देते हैं, which mean that the cost of the loan is very high to the borrowers. तो बोरोवर्स के लिए जो कॉस्ट होती है उस लोन की वो काफ़ी हाई होती है। Usually the loans require extensive documentation and some property to be keep as collateral और security against the default of in payment. तो देखिए जो आपका फॉर्मल सेक्टर होता है, यानी कि बैंक होते हैं, कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ होती हैं, उन्हें डॉक्यूमेंटेशन की, बहुत ज़्यादा डॉक्यूमेंटेशन की ज़रूरत होती है, किसी प्रॉपर्टी की ज़रूरत होती है गिरवी रखने के लिए, जिससे कि अगर ऐसा हो कि पेमेंट ना हो सके तो वो उसे जब्त कर लेते हैं। लेकिन यहाँ पर जो आपका इनफॉर्मल सेक्टर है उसे किसी भी डॉक्यूमेंटेशन की ज़रूरत नहीं होती है लोन देने के लिए या लोन लेने के लिए। अब पूछा जा रहा है व्हाट इज़ Credit. Credit की डेफिनेशन हम very short short question answer में चैप्टर में कई बार पढ़ चुके हैं। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो देखिए Credit, सॉरी यहाँ पर पहले क्वेश्चन एक बार पूरा पढ़ लेते हैं। What is credit? Credit क्या है? How can credit be both an asset as well as a debt trap. तो देखिए किस तरह से Credit एक प्रॉपर्टी के रूप में काम कर सकती है या हमारे वेलफेयर के रूप में भी काम कर सकती है, और एक तरफ वो जो है एक, अ, कर्ज जाल की तरह भी हो सकती है। तो समझ लेते हैं, ये डिपेंड करता है सिचुएशन पर, जैसा कि हमने चैप्टर में पढ़ लिया है। तो Credit क्या होता है? Credit refers to an agreement in which the lender supplies the borrowers with money, goods, service in return for the promise of future payment. तो जो Credit होता है या लोन होता है वो एक एग्रीमेंट होता है जिसमें जो लेंडर्स होता है वो बोरोवर को मनी सप्लाई कर सकता है, गुड भी हो सकता है, सर्विस भी हो सकती है, और वो, रिटर्न में जो है वो प्रॉमिस लेता है कि उसे फ्यूचर में पेमेंट कर दी जाए। ठीक है, तो ये होता है आपका Credit, या इसे हम लोन भी कह सकते हैं। Examples of credit as an asset. Asset के रूप में हम Credit को देखते हैं। During the festival season a shoe manufacturer has received an order of making shoes in bulk within a month's time. तो देखिए अभी हमने एक एग्जाम्पल पढ़ा था चैप्टर में, हमने पढ़ा था एक शू मैन्युफैक्चरर होता है, उसे एक बहुत बड़ा ऑर्डर मिलता है कि उसे एक महीने में अपने, अ, अपना ऑर्डर जो है पूरा करना है। टू कंप्लीट प्रोडक्शन, प्रोडक्शन को कंप्लीट करने के लिए ही hired some extra workers, उसने क्या किया, कुछ एक्स्ट्रा वर्कर हायर कर लिए। And has to purchase the raw material, और कुछ रॉ मटेरियल खरीद लिया। He ask the supplier to supply leather, उसने सप्लायर से कहा कि उसे लेदर सप्लाई किया जाए अभी। And promise to pay him later, और उसे प्रॉमिस किया कि वो उसे बाद में पे कर देगा। Then he took some advance payment for the trader, अब जिस ट्रेडर ने उसे जूते बनाने का ऑर्डर दिया था उसी से फिर वो एडवांस ले लेता है। By the end of the month, अब मंथ के लास्ट में he is able deliver the order, तो वो जो है ऑर्डर को आसानी से डिलीवर कर देता है क्योंकि उसने कुछ रॉ मटेरियल उठा लिया है और कुछ उसने एडवांस ले लिया है, तो जिससे वो प्रोडक्शन का काम पूरा कर लेता है एक महीने में। मेक अ गुड प्रॉफिट, जिससे उसे एक अच्छा प्रॉफिट भी होता है। And repay the money he had borrowed, और वो उस पैसे को भी रीपे कर देता है जो उसने उधार लिया था। तो यहाँ पर वो एक एसेट के काम में रूप में काम करती करता है Credit. अब देखते हैं example of credit as and debt trap. तो देखिए डेट ट्रैप के रूप में कैसे, यानी कि एक कर्ज जाल के रूप में कैसे Credit काम कर रहा है। तो देखिए farmer pick up the loan from the money lender, एक फार्मर है जो एक मनी लेंडर से लोन लेता है to meet the expenses of cultivation, अपनी कल्टीवेशन के खर्च को पूरा करने के लिए। But unfortunately the crop is hit by the pests and fail, लेकिन दुर्भाग्य से क्या होता है, उसकी जो क्रॉप है वो, वो फेल हो जाती है, उसमें कीड़े लग जाते हैं। So he is unable to repay the loan, तो वो जो लोन है उसे नहीं चुका पाता है। And debt grow higher with interest, और जो उसने कर्ज लिया था वो हायर हो जाता है इंटरेस्ट के साथ, मतलब वो पैसा तो था ही था, उस पर जो इंटरेस्ट लग रहा है हाई रेट पे है वो और ज़्यादा बढ़ जाता है। Next year he picks up a fresh loan, अगले साल वो एक और लोन लेता है। And is able to have a normal crop that year, और उसकी जो क्रॉप होती है वो काफ़ी नॉर्मल सी होती है। But earning are not enough to pay the earlier debt, मतलब उसकी इतनी इनकम नहीं होती है कि वो पहला कर्ज जो है उसे चुका सके। So he is caught in a debt trap, तो इसलिए वो जो है कर्ज जाल में फंस जाता है। He can repay the loan only after selling a part of the land, वो केवल तभी उस लोन को चुका सकता है जब वो अपनी लैंड का कुछ पार्ट सेल कर देगा। In shoe maker shoes credit play is vital and positive role, whereas in farmers case credit The borrower into the situation from which recovery is very painful. तो देखिए यहाँ पर दोनों सिचुएशन दी गई है शू मेकर के बारे में। शू मेकर के केस में क्या है, जो Credit उसने लिया है वो बहुत ही वाइटल, बहुत महत्वपूर्ण और पॉजिटिव रोल प्ले करता है वही Credit. और अगर फार्मर की बात करें तो यहाँ पर उसकी सिचुएशन जो है काफ़ी पेनफुल हो जाती है, उसे वो कर्ज चुकाना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो ये देखिए जो Credit होता है दोनों रूप में काम करता है। आगे बढ़ते हैं। How do bank play an important role in the economy of India, explain. तो देखिए बैंक किस तरह से इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है भारतीय अर्थव्यवस्था में, ये बात हमें एक्सप्लेन करनी है। पढ़ते हैं। प्रोवाइड डिपॉजिट्स। तो देखिए bank accept the deposits and also pay an amount as interest on the deposit. तो बैंक क्या करता है, बैंक में पैसा जमा किया जाता है और वो जो पैसा जमा किया जाता है उस पर इंटरेस्ट डिपॉजिटर को मिलता है। In this way people's money is safe. इस तरीके से लोगों का जो पैसा है वो सेफ भी रहता है बैंक में। And it earns an amount as interest, और इंटरेस्ट के रूप में वो कुछ अमाउंट भी कमा लेते हैं। People also have the provision to withdraw the money as and when they require. और लोगों को ये प्रावधान भी हो, लोगों को ये प्रावधान भी दिया जाता है कि वो अपने पैसे को निकाल सकते हैं जब कभी भी उन्हें ज़रूरत होती है। Since the deposits in the bank account can be withdrawn on demand, तो ये जो डिपॉजिट है, ये जो पैसा जमा किया जाता है वो अपनी डिमांड पर कभी भी उन्हें निकाल सकते हैं। These deposits are called demand deposit, और ये डिपॉजिट डिमांड डिपॉजिट कहलाता है। अब देखिए प्रोवाइड लोन, बैंक क्या काम करता है, लोन प्रोवाइड करता है। Bank keep only a small portion of their deposits as cash with themselves. तो बैंक जो है वो छोटा सा अमाउंट, छोटा सा पोर्शन जो है, जो पैसा वहाँ पर जमा किया जाता है वो अपने पास रखता है। Bank use the major portion of the deposits to extend expand loan. तो देखिए बैंक क्या काम करता है, वो जो पैसा सब जमा होता है उसे लोन देने में यूज़ करता है, लोगों को लोन देता है। There is a huge demand for loans for various economic activities. बहुत सारी आर्थिक गतिविधियां करने के लिए यहाँ पर लोन की बहुत ज़्यादा डिमांड होती है। Bank make use of the deposit to meet the loan requirement of the people. Bank जो है वो जो पैसा जमा किया जाता है ना उसको यूज़ करता है ये लोन की रिक्वायरमेंट पूरा करने के लिए। अब देखते हैं तीसरी सिचुएशन है यहाँ पर provide credit. A large number of transaction in our day to day activities involve credit in some form or the other. तो जो हमारा आज की जो लाइफ है, एक्टिविटीज़ हैं, आजकल की जो एक्टिविटीज़ हैं, इनमें Credit जो है बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व रहता है जब हम ट्रांजेक्शन करते हैं। तो देखिए, Credit और loan refer to an agreement which the lender supply to borrower with money, goods और service in return for the promise in future payment. Credit therefore play a vital and positive role. तो देखिए यहाँ पर वही बात आ जाती है, Credit की यहाँ पर डेफिनेशन दी जाती है। Credit और लोन क्या रिफर करता है, एक एग्रीमेंट होता है जो लेंडर और सब बोरोवर के बीच में होता है। तो जो लेंडर होता है वो मनी, गुड, सर्विस कुछ भी प्रोवाइड करता है जो जिस चीज़ की ज़रूरत होती है, और वो जो है प्रॉमिस कराता है कि फ्यूचर में उसका पेमेंट कर दिया जाएगा। तो इस तरह से जो Credit है वो बहुत ही ज़रूरी और सकारात्मक रोल प्ले करता है इंडियन इकोनॉमी में। आगे बढ़ते हैं। How do formal and informal sources of credit differ from each other? किस तरह से फॉर्मल और इनफॉर्मल रिसोर्सेज जो हैं Credit के वो एक दूसरे से अलग हैं। जानते हैं आप फॉर्मल सेक्टर क्या है, इनफॉर्मल सेक्टर क्या है, Credit क्या है, ये सारी चीज़ें आप जान चुके हैं। तो जानते हैं किस तरह से वो एक दूसरे से अलग हैं। Comparatively rate of interest charge is lower. तो फॉर्मल सेक्टर की यहाँ पर बात की जा रही है, जो इंटरेस्ट रेट होता है ना वो काफ़ी कम होता है लोन के ऊपर। देखिए higher rate of interest is charge, तो लोन पर काफ़ी हाई इंटरेस्ट रेट लगाया जाता है। Collateral is must for getting loan from a formal sector. तो फॉर्मल सेक्टर से लोन लेने के लिए किसी भी प्रॉपर्टी का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है या गारंटी का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। They are ready to give loans without any collateral to. तो यहाँ पर जो इनफॉर्मल सेक्टर है वो बिना किसी प्रॉपर्टी के, बिना किसी डॉक्यूमेंटेशन के आपको लोन दे सकते हैं। आरबीआई सुपरवाइज दैम। तो यहाँ पर फॉर्मल सेक्टर की बात करें तो उसे सुपरवाइज करने का काम कौन करता है? आरबीआई करता है। There is no organisation to supervise them, लेकिन इनफॉर्मल सेक्टर में उन्हें सुपरवाइज करने के लिए कोई भी ऑर्गेनाइजेशन नहीं होती है। Rich urban household depend on formal sector. जो गरीब, जो अमीर लोग हैं, जो शहरी क्षेत्र में रहते हैं, नगर में रहते हैं, वो डिपेंड करते हैं ज़्यादा फॉर्मल सेक्टर से, वही लोन लेते हैं। अब यहाँ पर फॉर्मल इनफॉर्मल सेक्टर की बात करें तो यहाँ पर जो गरीब लोग हैं वो डिपेंड करते हैं इनफॉर्मल सेक्टर पर लोन लेने के लिए। एग्जाम्पल्स क्या हैं? एग्जाम्पल हैं यहाँ पर फॉर्मल सेक्टर के बैंक और कॉपरेटिव्स, और इनफॉर्मल सेक्टर के हैं money lenders, traders, friends, relatives, traders etcetera. ठीक है, बहुत अच्छे से याद करेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जरूर आता है। आगे देखते हैं, organised banking sector is systematic in the functioning. मतलब उसके फंक्शन को सिस्टमेटिक रूप से चलाया जाता है। Unorganised sector is not so systematic, लेकिन जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर है यानी कि इनफॉर्मल सेक्टर है वो इतना सिस्टमेटिक नहीं है। ऑफन इंडल्ज, इंडल्ज मीन्स होता है लिप्त होना, malpractice to exploit the customers. तो माल प्रैक्टिस मीन्स होता है भ्रष्टाचार। तो ये लोग क्या करते हैं, ये लिप्त रहते हैं भ्रष्टाचार में और जो कस्टमर्स होते हैं ना, जो लोन लेते हैं, उनका शोषण करते हैं। आगे देखते हैं, organise financial intermediaries maintain proper books of account, their books of accounts are regularly audited, audited, their function is more transparent. तो देखिए जितने भी आपके फॉर्मल सेक्टर हैं उनकी एक प्रॉपर बुक होती है अकाउंट की, और वो जो है रेगु-, रेगुलरली उसे ऑडिट किया जाता है और यहाँ पर जो उसका फंक्शन होता है बिल्कुल ट्रांसपेरेंट होता है, किस तरह से वो काम करते हैं ट्रांसपेरेंट होता है। वहीं अगर इनफॉर्मल सेक्टर की बात करें तो यहाँ पर कोई प्रॉपर बुक नहीं होती है, कोई अकाउंट बुक नहीं होती है, वो जो है आ, कोई भी उनका फिक्स रेट नहीं होता है कि इतना इंटरेस्ट पर इतने आ, दर पर वो ब्याज पर पैसा देंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। वो अपनी मर्जी से ये सारा बिजनेस चलाते हैं, कोई ट्रांसपेरेंसी वहाँ पर देखने के लिए नहीं मिलती है। Formal credit sector usually grant loans for productive purpose like purchase of machinery, agriculture equipments, house etcetera. तो जो आपका फॉर्मल सेक्टर होता है वो हमेशा जो लोन देता है वो प्रोडक्टिव पर्पज़ के लिए देता है, जैसे कि कोई आप मशीन परचेज़ कर रहे हैं, एग्रीकल्चरल इक्विपमेंट परचेज़ कर रहे हैं या घर परचेज़ कर रहे हैं, इसलिए देता है। लेकिन जो आपका इनफॉर्मल सेक्टर है वो ये सब चीज़ नहीं देखता है, ये ऐसा नहीं देखता है कि किसी प्रोडक्टिव पर्पज़ के लिए ही लोन लिया जा रहा है, वो आसानी से लोन प्रोवाइड कर देते हैं, चाहे वो पर्पज़ आपका अनप्रोडक्टिव ही क्यों ना हो, चाहे आप फैमिली फंक्शन के लिए लोन ले रहे हो, चाहे किसी इलनेस के लिए लोन ले रहे हो। आगे देखिए, here more documentation is required. तो फॉर्मल सेक्टर में आपको बहुत सारे डॉक्यूमेंटेशन की ज़रूरत होगी, आपको कोलेटरल की ज़रूरत होगी। It involves many many formalities. तो यहाँ पर बहुत सारी फॉर्मेलिटीज़ आपको करनी पड़ती हैं। अगर इनफॉर्मल सेक्टर की अगर बात करें तो यहाँ पर इसमें लेस डॉक्यूमेंटेशन की, ना के बराबर डॉक्यूमेंटेशन की ज़रूरत होती है और इसमें कोई भी फॉर्मेलिटीज़ नहीं की जाती है। That is why illiterate person prefer to take loan from this sector. और जो अनपढ़ लोग होते हैं ज़्यादातर वही इससे लोन लेते हैं, तो उन्हें डॉक्यूमेंटेशन के बारे में या फिर किसी फॉर्मेलिटी के बारे में इतना कुछ नहीं बताया जाता है।
आगे पढ़ते हैं, how can the formal sector loans be made beneficial for poor farmers and workers, suggest any five measures. तो देखिए जो फॉर्मल सेक्टर है उसे कैसे बेनिफिशियल बनाया जा सकता है, कैसे लाभकारी बनाया जा सकता है पुअर फार्मर्स के लिए और वर्कर्स के लिए, हमें पाँच वे सजेस्ट यहाँ पर करने हैं। तो देखिए it required to create awareness among farmers about formal sector loan. तो हमें क्या करना होगा, गवर्नमेंट को क्या करना होगा कि जागरूकता फैलाई जाए फार्मर्स के बीच में और जो पुअर वर्कर्स हैं उनके बीच में कि फॉर्मल सेक्टर से लोन लेने के क्या-क्या प्रॉफिट हैं। आगे बताया गया है process of providing loan should be made easier, काफ़ी इजी बना देना चाहिए उसके प्रोसीजर को, तभी लोग जो हैं आसानी से लोन को ले सकेंगे फॉर्मल सेक्टर से। It should be simple, fast and timely. ये कैसा होना चाहिए, बहुत साधारण होना चाहिए, मतलब टाइमली होना चाहिए और फास्ट होना चाहिए। More number of nationalised bank, cooperative banks, it should be agreed, यहाँ पर अरेंज होना चाहिए, arrange in rural a sector. तो देखिए बहुत बड़े नंबर पर जो बैंक हैं, कोऑपरेटिव्स हैं, उन्हें अरेंज करना चाहिए रूरल एरियाज में। आगे देखते हैं, bank and cooperative should increase facilities of providing loans so that dependence on informal sources of credit reduce. तो जो बैंक हैं और कोऑपरेटिव्स हैं उन्हें अपनी सुविधाओं को बढ़ाना चाहिए, लोन देने की सुविधाओं को बढ़ाना चाहिए, जिससे कि जो इनफॉर्मल सेक्टर पर डिपेंडे डिपेंडेंस है, निर्भरता है, वो कम हो सके। The benefits of loan should be extended to poor farmers and small scale industries. तो जो बेनिफिट है लोन का वो किसको देना चाहिए, पुअर फार्मर्स को देना चाहिए और जो छोटे स्केल पर इंडस्ट्रीज़ लगाना चाहते हैं उन्हें देना चाहिए। आगे देखिए, while formal sector loans need to expand, it is also necessary that everyone receive this loan. तो जहाँ पर लोन को बढ़ावा देने की ज़रूरत है वहाँ पर ज़रूरत ये भी है कि हर किसी, हर कोई लोन प्राप्त कर सके। ऐसा नहीं है कि ये सारी प्रॉपर्टी हो, ये हो, वो तभी लोन दिए, हर एक को लोन प्रोवाइड कराना चाहिए। आगे देखते हैं, देखिए what are the two main reason for formal credit not being available to the rural poor. तो देखिए ऐसे दो क्या मेन कारण हैं जिससे कि जो Credit है, लोन है, वो अवेलेबल नहीं हो पाता है ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले गरीब लोगों के लिए। Why is there a need to expand rural credit? तो रूरल Credit को एक्सपेंड करने की ज़रूरत क्यों है?
पढ़ते हैं। Lack of documentation of employment, पहली बात तो है उनके पास डॉक्यूमेंटेशन नहीं होते एम्प्लॉयमेंट के, अर्निंग के एक्सेट्रा, जो भी डॉक्यूमेंट चाहिए होते हैं वो नहीं प्रोवाइड वो करवा पाते हैं। To convince bank that they will be able to repay the loan, तो बैंक को ज़रूरत होती है डॉक्यूमेंटेशन की, जिससे कि उन्हें पता चल सके कि ये लोन को रिपे कर सकते हैं। तो इस स्थिति में वो लोन नहीं ले पाते हैं या बैंक लोन नहीं दे पाते हैं। दूसरा कारण बताया गया है, they usually lack lack any property which can act as collateral. उनके पास प्रॉपर्टी की कमी होती है जिसे कि वो गारंटी के रूप में या सिक्योरिटी के रूप में दे सकें, जिसे अगर वो लोन ना चुका पाए तो उस डिफ़ॉल्ट के रूप में वो उसे यूज़ कर सकें। तो उनके पास प्रॉपर्टी की कमी होती है, इस वजह से वो लोन नहीं ले पाते हैं। तो कहा जा रहा है there is a need to expand rural credit so that the rural borrowers are encouraged to take loans from formal resource because. तो देखिए यहाँ पर ज़रूरत है एक्सपेंड करने की रूरल Credit को, और जिससे कि बोरोवर जो है एनकरेज हो लोन लेने से, लोन लेने के लिए फॉर्मल सेक्टर से। तो पढ़ते हैं यहाँ पर, rural borrowers depend on informal resources sources like money lenders who charge them high rate of interest. तो रूरल बोरोवर्स जो होते हैं, ग्रामीण क्षेत्र में जो बोरोवर्स होते हैं वो इनफॉर्मल सेक्टर पर ही डिपेंड करते हैं, जैसे कि मनी लेंडर्स है जो काफ़ी हाई इंटरेस्ट रेट चार्ज करते हैं, which can sometime drag them into debt trap. वो कभी-कभी क्या करते हैं, वो उन्हें डेट ट्रैप में फंसा लेते हैं। Thus, it is necessary that bank and cooperatives increase their lending, particularly in the rural area, so that dependence on informal source will reduce. तो बैंक को ज़रूरत है कि वो जो है अपनी लेंडिंग को बढ़ाएँ, पर्टिकुलरली बढ़ाएँ रूरल एरियाज़ में, जिससे कि वो इनफॉर्मल सेक्टर पर जो उनकी निर्भरता है वो कम हो सके। आगे देखिए, formal sector must distribute loan equally. तो फॉर्मल सेक्टर को क्या चाहिए कि वो इक्वली बराबर रूप से बराबर मात्रा में लोन को डिस्ट्रीब्यूट करें, so that poor can benefit from the cheaper loan, जिससे कि गरीब लोग भी चीपर लोन से बेनिफिट ले सकें। आगे क्वेश्चन है, name two formal and informal source of credit. तो हमें दो फॉर्मल और दो इनफॉर्मल सोर्स बताने हैं Credit के भारत में। State any three advantages of formal formal source of credit. और साथ ही साथ हमें जो फॉर्मल सेक्टर से लोन मिलता है उसके तीन एडवांटेज भी बताने हैं। तो देखिए, देखते हैं, Credit is an agreement, पढ़ चुके हैं हम कई बार Credit क्या होता है, एक एग्रीमेंट होता है। चलिए यहाँ पर पढ़ते हैं, there are two main source of credit in India. तो दो मेन सोर्स हैं Credit के, ये वेरी शॉर्ट में भी पूछा जा सकता है।
तो देखिए फॉर्मल सेक्टर की बात करें तो इसमें बैंक आता है और कॉपरेटिव्स आती हैं। इनफॉर्मल सेक्टर की बात करें तो मनी लेंडर्स आते हैं, ट्रेडर्स आते हैं और भी बहुत सारे आते हैं, लेकिन इसमें दो ही पूछे गए हैं। तो देखते हैं इनके एडवांटेजेस क्या होते हैं अगर फॉर्मल सेक्टर से हम Credit लें। It provide loan at a fix rate and term. तो देखिए यहाँ पर शर्त भी रखी जाती है और एक फिक्स रेट होता है लोन का जो वो प्रोवाइड करते हैं। ऐसा नहीं है कि अपनी मर्जी से वो कुछ भी चार्ज करेंगे, नहीं। तो देखिए नंबर टू पे बताया जा रहा है it gives loan not just to profit making business. ये लोन केवल प्रॉफिट मेकिंग बिजनेस के लिए नहीं देते हैं एंड ट्रेडर्स ट्रेड्स के लिए नहीं देते हैं, बट ऑल्सो स्मॉल कल्टीवेटर्स, ये स्मॉल कल्टीवेटर को भी लोन देते हैं, स्मॉल स्केल इंडस्ट्री को भी लोन देते हैं, टू स्मॉल बोरोवर्स। ठीक है, तो स्मॉल बोरोवर्स को भी यहाँ पर लोन प्रोवाइड किया जाता है। आगे देखिए cost of the borrowing is less and hence promote borrowing and more economic growth. तो देखिए यहाँ पर क्या होता है, जो कॉस्ट होती है ना बोरो की, यानी कि जो इंटरेस्ट रेट होता है वो काफ़ी कम होता है, जिससे कि बढ़ावा मिलता है बोरोइंग के लिए और इकोनॉमिक ग्रोथ भी बढ़ती है। There is no exploitation as in case with the informal sector. तो यहाँ पर जैसे कि फॉर्मल सेक्टर में एक्सप्लॉयटेशन होता है, लोगों का शोषण होता है, वैसा कुछ नहीं होता है। आगे देखते हैं, money has made transaction easy. Money ने ट्रांजैक्शन को बहुत आसान कर दिया है। इस स्टेटमेंट को हमें जस्टिफाई करना है। देखते हैं मनी से क्या-क्या फ़ायदे हैं। It solve the problem of double coincidence of wants by acting as a medium of exchange. जब मनी मीडियम ऑफ एक्सचेंज का काम करता है तो ये जो है डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स को ख़त्म कर देता है। डबल कोइंसिडेंट ऑफ वांट्स हमने डिटेल में पढ़ लिया है, ठीक है। तो देखिए double coincident of wants implies a situation, यहाँ पर भी हम समझने वाले हैं क्या होता है। Implies a situation where two parties agree to sell and buy each other's commodities. यहाँ पर दिया गया है what one party's desire to sell is exactly what the other party wills to buy. तो देखिए डबल कोइंसिडेंट होता क्या है, इसमें ये एक ऐसी स्थिति होती है जिसमें दो पार्टीज जो हैं वो एग्री होती हैं सेल और बाई करने के लिए एक दूसरे का सामान, एक दूसरे का सामान खरीदने और एक दूसरे को सामान बेचने के लिए ये पार्टीज जो है एग्री होती हैं और उनकी इच्छा होनी चाहिए एग्जैक्टली वही सामान, दोनों पार्टीज़ को एक दूसरे के सामान को खरीदने और बेचने की इच्छा होनी चाहिए। तो ये होता है डबल कोइंसिडेंट ऑफ वांट्स। तो देखिए आगे बताया गया है money does not away this tedious and complex situation. अगर मनी हो तो ये जटिल स्थिति आपके सामने नहीं आएगी, इसे दूर रखेगी। By acting as a medium of exchange, क्योंकि मनी क्या काम करेगा, एक मीडियम ऑफ एक्सचेंज का काम करेगा। That can be use for all commodities, और Money से क्या है, हम हर एक सामान खरीद सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर बताया गया है, अगर एक आइसक्रीम वेंडर है और उसे साइकिल चाहिए, but cycle manufacturer wants cloth, और यहाँ पर जो साइकिल मैन्युफैक्चरर है उसे आइसक्रीम नहीं चाहिए, उसे क्या चाहिए, उसे क्लोथ क्लोथ चाहिए, and not ice cream, ice cream नहीं चाहिए उसे। Then the vendor can use money, तब वेंडर क्या कर सकता है, मनी को यूज़ कर सकता है साइकिल लेने के लिए। बहुत ही आसान है। अगर आ, सामने वाले को वो चीज़ चाहिए ही नहीं तो वो क्या करेगा उसका, फिर उसको सेल करेगा नहीं। तो जो मनी है उससे ये सारी चीज़ें बड़ी आसान हो जाती हैं। आगे देखिए, with the help of money ice cream vendor need not adhere adhere to the to the bicycle manufacturer needs because money acts as the common medium of exchange. तो देखिए यहाँ पर अगर मनी होगी तो आइसक्रीम बेचने वाले को ज़रूरत नहीं होगी कि वो मैं जो साइकिल मैन्युफैक्चरर है उसकी आज्ञा माने, उसकी बात को माने, नहीं, उसे ज़रूरत नहीं होगी। तो क्योंकि उसके पास क्या है, उसके पास मनी है और वो मीडियम ऑफ एक्सचेंज का काम करता है, वो आसानी से खरीद सकता है। Similarly the bicycle manufacturer can then use the money to buy clothes और एनी अदर गुड्स। और इसी तरह जो बाईसाइकिल मैन्युफैक्चरर है वो भी मनी को यूज़ कर सकता है क्लोथ्स को खरीदने में या किसी दूसरे सामान को खरीदने में। तो इस तरह से आपके सभी क्वेश्चन आंसर होते हैं कंप्लीट। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो एक लाइक ज़रूर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए बाय बाय।